लोकसभा चुनाव के लिए जहां एक और भारतीय जनता पार्टी ने मध्य प्रदेश की उनतीस में से 24 सीटों पर उम्मीदवारों के नाम घोषित कर चुकी है, वहीं कांग्रेस पार्टी ने अभी तक अपने किसी उम्मीदवार का नाम पर मुहर नहीं लगाई है। हालांकि पार्टी में कैंडिडेट की लिस्ट को लेकर बैठकों का दौर जारी है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार रीवा लोकसभा सीट से कांग्रेस विधायक अभय मिश्र की पत्नी और पूर्व विधायक नीलम मिश्रा का नाम लगभग फाइनल हो चुका है। इससे पहले इस सीट से कांग्रेस की ओर से रीवा महापौर अजय मिश्र बाबा का नाम तेजी से लिया जा रहा था, लेकिन भाजपा की टिकट लिस्ट सामने आने के बाद अब कांग्रेस ने अपनी रणनीति बदलते हुए नीलम मिश्रा के नाम को आगे बढ़ाया है। हालांकि इस बात की आधिकारिक पुष्टि किसी जिम्मेदार द्वारा नहीं की गई है। बता दें कि अभय मिश्रा रीवा जिले की सिमरिया सीट से 2008 में बीजेपी से विधायक बने थे। वहीं 2013 में उनकी पत्नी नीलम मिश्रा भी बीजेपी के टिकट पर सिमरिया से ही विधायक बनी, लेकिन साल 2018 में मिश्रा दंपत्ति ने बीजेपी छोड़कर कांग्रेस ज्वाइन कर ली थी। 2023 का विधानसभा चुनाव में रीवा की आठ में से सात सीटों पर बीजेपी ने जीत दर्ज की थी, लेकिन केवल सिमरिया सीट पर कांग्रेस से अभय मिश्र विधायक चुने गए। राजनीति के जानकारों का मानना है कि अगर नीलम मिश्र की टिकट फाइनल होती है तो रीवा सीट से चुनावी मुकाबला दिलचस्प हो जाएगा। वहीं कांग्रेस और बीजेपी दोनों पार्टियों के प्रत्याशी सिमरिया क्षेत्र से ही रहेंगे। भाजपा सांसद व प्रत्याशी जनार्दन मिश्र भी सिमरिया विधानसभा क्षेत्र से ही आते हैं।